जैने दोस्तों विल्किम बैक तो गाईज अभी के टाइम पे कस्टम ISO को लोग यहाँ पे काफी पसंद कर रहे हैं काफी लोग यहाँ पे इंस्टॉल करा रहे हैं और इसके कई सारे यहाँ पे रिजन है बिना किसी लाग के इवन अगर आप गेमिंग करते हैं तो गेमिंग में भी आपको एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे परिफॉर्मेंस निकाल के देता है अच्छा खासा एफपीस आपको यहाँ बूस्ट देखने को मिलता है और इनी कस्टम ISO में यहाँ पे सबसे जो बेस्ट ISO कंसिडर हो रही स्टाइल हो है आपकी Atlas OS और Atlas OS को लेके भी काफी सारे लोग ने कॉमेंट किया था कि उसको यहाँ पे Windows 11 में बिना किसी USB बिना किसी bootable device के कैसे यहाँ इंस्टॉल कराना है तो मैं आपको यहाँ पे एक बहुत ही simple तरीका बता हूँगा जहाँ पे आप असा अब यहाँ देख सकते हैं मैं यहाँ पे Windows 11 का यूज़ कर रहा हूँ अब यहाँ पे देखिए दो different scenarios हो सकते हैं या तो आप Windows 10 का अस्तमाल कर रहे हैं या तो Windows 11 अगर आप Windows 11 यूज़ कर रहे हैं तो बस आप good to go है फटवड यहाँ पे आप अपग्रेड कर पाएंगे Atlas OS मे लेकिन अगर आप Windows 10 का स्तमाल कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपग्रेड करना पड़ेगा Windows 10 से Windows 11 में अब इसके लिए मैंने कई सारी वीडियो गाईज बनाई हैं मैं आपको सारी लिंक description में दे दूँगा अगर आपन supported hardware पे हो तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बना चाहिए अगर आप यहाँ पे not activated copy use कर रहे हैं तो यहाँ पे आप upgrade नहीं कर पाएंगे और इवन यह recommended भी नहीं है कि आप यहाँ पे not activated या pirated यहाँ पे copy use करें Windows 11 ये Windows 10 की अब इस पे मैंने और इक वीडियो बनाया गाई कि आपको क्यों यूज नहीं करना चाहिए इस तरह कि pirated या not activated और अगर आपको यहाँ पे activate करना अपने Windows को तो आप सबसे बहतर है कि आप इस website पे आएए इसका link में आपको description में दूँगा यहाँ पे आने के बाद आपको कई सारी Windows 11 की, Pro की, 10 की सारी keys आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे आपको बहुत इस की को आप purchase करिए और हमेशा के लिए आप enjoy कराईए तो जैसे यहाँ पे आपका दो यह काम complete होता है Windows 11 में upgrade करना और आपकी Windows की का यहाँ पे activate होना उसके बाद आपको आना इस website पे Atlas की इसका भी link में आपको यहाँ पे description में दे दूँगा यहाँ पे आने के बाद मिलता ह आप modification और Windows designed for gamer आप इसके बारे में यहाँ पे read करना चाहें तो read कर सकते हैं अब देखिए यहाँ पे दो option मिलेंगे Atlas playbook AME wizard तो दोनों पे आप click करिए और इन दोनों फाइल को यहाँ पे आप download कर लिजे और जैसे यहाँ पे दोनों फाइल डाउनलोड हो जाती है सबसे पह मिलेंगी और यहाँ पे आपको मिलेगा disable automatic driver installation तो यहाँ पे आपको double click करना है run पे click करना है yes पे click करना है yes और okay इतना करने के बाद इस folder को यहाँ से close करिए अब आईए यहाँ पे AME wizard बीटा पे यहाँ पे दुबारा से right click करिए extract all कराईए extract कराईए और extract होने के बाद यहाँ पे आप double click करिए yes पे click करिए और इस तरह के यहाँ पे wizard बीटा आपका जो है dashboard open हो जाएगा अब आपको यहाँ पे क्या करना है जहाँ पे कह रहा है drag.appx file तो यहाँ पे आपको click करना है फिर आपको download में जाना है जहाँ पे आपने atlas की file को download किया था फिर यहाँ पे आपको जाना atlas playbook वाले folder में और यहाँ पे आपको मिलेगा atlas playbook.appx वाली file तो बस यहाँ पे आप इसको click करिए select करा आईए open पे click करिए और select होते ही यहाँ पे आपको जो है सराकार page देखने को मिलेगा तो इतना गरने के बाद finally आपको यहाँ पे next पे click करना है अब यहाँ पे detect करेंगा activation को देकिंए आप यहाँ पे हमारा windows activated है तो हमें आप यहाँ पे message आ गया है यह विंडोस is activated और requirements met दूबारा सी आप यहाँ पे next पे click करिए next पे click करिए agree पे click करिए फिर यहाँ पे click करना है select options पे और यह बोला है Enable करना Defender को कि Disable करना है तो अगर आप Windows Defender को यहाँ पर Disable करना चाहते हैं In case अगर आप कोई Third Party Security यूज़ करना चाहते हैं तो आप Disable करिए वन्हाँ मैं recommend नहीं करूँगा कि आप Defender को यहाँ पर Disable करिए Next पर क्लिक करिए Default Windows Mitigation पर रहें दीज़े Next कराईए Disable Core Isolation तो इसमें भी मैंने वीडियो बनाई है अगर आप Disable करना चाहते हैं तो कर सकते हैं Performance में Disable करने से आपको फर्क देखने को मिलेगा फिर यहाँ पर Next पर क्लिक करिए फिर यहाँ पर कुछ और Option मिलते हैं कि आप Microsoft Edge को यहाँ पर हटाना चाहते हैं Bluetooth को हटाना चाहते हैं Power Saving Mode को हटाना चाहते हैं तो अगर Optional है आप हटाना चाहो तो हटा लो मैं फिलाल यहाँ पर नहीं हटाओंगा तो अंचेक कर लेते हम इसे OK पर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर Next पर क्लिक करिए अब यहाँ पर यह एक्स ट्रैक करेगा Resources, PowerShell वगरा को Optimize करेगा तो अब यहाँ पर थोड़ा से आप Wait करिए जब तक कि सारा Process यहाँ पर Complete ना हो जाए और अगर इन Between Guys यहाँ पर आप से Windows Defender को Deactivate करने के लिए बोलता है तो आप वह भी यहाँ पर कर लिजेगा आप Settings में जाके Virus Internet Production, Real Time Production को यहाँ पर Disable करिएगा और दुबारा से जब आप इस Process को Continue करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई Problem नहीं आएगी यह तब ही करना है जब आपके पास यहाँ पर Indication आए जब आपके पास एक Prompt आए कि आपको यहाँ पर Windows Security को Disable करना है ओके गाईस तो फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो है Windows 11 यहाँ पर अपग्रेड हो गया है Atlas OS में और यहाँ पर हमने किसी भी तरह का USB tool या किसी तरह की bootable drive भी यहाँ पर नहीं create करी है और यहाँ पर बहुत ही simple तरीके से हमने अपग्रेड किया है और यह बहुत time भी नहीं लेता है मुश्किल से आपका 5-7 minute का time लेगा और यह यहाँ पर अपग्रेड हो जाएगा अब अपग्रेड होने के बाद मैं आपको यहाँ पर दिखा दू कि अगर हम data की बात करें देखें download section में जो भी हमने यहाँ पर download किया था जब हम windows 11 में थे तो वो सारी file हमारी यहाँ पर exist करती है document में मेरी कायस होती तो document में भी वो यहाँ पर exist करती है तो इसका मतलब है कि कोई भी यहाँ पर आपका data नहीं जाने वाला data आपका as it is रहेगा कोई भी file आपकी यहाँ पर delete नहीं होगी clear अब इसके बाद अगर मैं activation के बात करूँ तो अगर हम यहाँ पर search करेंगे activation setting तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी windows 11 भी activate थी और upgrade करने के बाद Atlas में यहाँ पर हमारा Atlas OS भी यहाँ पर activated रहेगा clear तो अब इसके बाद कुछ और basic चीज अगर हम यहाँ पर गाईस देखें like task manager में जाएं और यहाँ पर अगर हम performance में जाते हैं तो अब आप यहाँ पर देख लो हमारे windows 11 में जो process count होदा था वो around 134, 135 के आसपास था वो अब reduce होके आ गया है 86 के और 90 के बीच में thread हमारा 1500 के आसपास आ गया है और handle हमारा 40,000 के आसपास आ गया है और यह काफी अच्छा खासा difference है और इन ही की वज़े से अब आपको एक अच्छा performance देखने को मिलेगा बाकि यहाँ पर आपको old context menu देखने को मिलता है आपको यहाँ पर atlas का tool भी मिलेगा तो यहाँ पर आप कई सारी चीज़े को यहाँ पर run करा सकते हैं अगर atlas के बारे में आपको और detail चाहिए तो मैंने उस पर already एक video बनाया है आप उसको यहाँ पर check out कर सकते हैं तो यह तक यहाँ पर एक best और easy तरीका atlas OS में अपग्रेड करने का windows 11 से बिना किसी यहाँ पर usb tool के hopefully आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो please वीडियो को like करिएगा चैनल को subscribe करिएगा और हम विलेंगे next वीडियो में बाइ बाइ